वैरम खां अकबर को अपना बेटा जैसा और उसका संरचक बनकर हिंदुस्तान में मुगल सल्तनत की हिफाज़त करते हुए अकबर को एक बाद साहत की आबिल बनाया लेकिन उसके मरते ही अकबर ने अपनी मा समान सलीमा बेगम से साधी कर ली जिसका विवाः पहले से वैरम खां से हुआ था और उसके एक बच्चे थे जिसका नाम अबदुर्रहिम खान खाना था तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम इसी के पीछे से रहत्स का परता उठाने वाले हैं और जाने के कहां तक कितनी सच्चाई है तो दोस्तो वीडियो में लाश्ट तक बने रहें उससे पहले आप से रिक्वेश्ट है कि आप हमारे इस चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए और हमारे इस वीडियो को एक्सेर सलीमा वेगम की मा का नाम खुलुरुख बेगम था जो दूसरे मुखल साथा हमायू की सोतेली बहन थी और दिलतार की बेटी तो इस तरह सलीमा वेगम अकबर की सोतेली फफेरी बहन हुई कुलूरुप बेखम जो साही घराने से थी वह अपनी बेटी को जन देने के चार महीने बाद मर गई थी सलीमा बेगम का लालन पालन हुमायू ने बहुत अच्छे से किया वहरम खा हुमायू का करीबी दोस्त था जिसने हुमायू के साथ मिल कर कई युद्धों को फते किया सोला वर्स की आयू में ही एक लड़ाई में बहुत बीरता दिखाई उसकी बहादुरी का कायल मुगल सल्तन का सस्थापक बाबर भी हो गया तब बाबर ने खुद उससे कहा कि सहजादा हुमायू के साथ छाय कितरा हमेशा उसके फास रहना बैरम खां के अंदर मुगल सल्तन की वफादारी कूट कूट कर भरी थी मायू ने चमपानेयर गुचरात की किले में घेरा डाला जब बैरम खां ने देखा कि इस तरह अलना गलने वाली है तब वा चालिस मुगल सिपाहियों के साथ किले के अंदर उतर गया और किले को फते कर लिया तेर साथ से चौसा युद लड़ते वक्त बैरम खां की हुमायू के साथ था कन्योज में भी वा हुमायू की और से लड़ा इस सभी घटनाओं ने हुमायू और वैरम खां को एक अटूट मित्रता में बांदिया उसके इसी बहादरी और उफादारी को देखते हुए हुमायू ने सलीमा बेगम की साधी बैरम खां से कर दी बैरम खां का पानीपत के दूसरे यूद में हेमू से यूद किया अश्वक्त अक्बर की उम्र 13 साल थी बैरम खां ने पानीपत का जंग जीत कर अक्बर का राजаж विसेख किया जब अक्बर समराड वन गया तब उसने बैरमखा को हज के लिए मक्का जाने की सलाह दी اور कहा की आप हज के लिए मक्का जाएं अक्बर अब बढ़ा हो गया था और बैरमखा अक्बर के इसी काविलियत को देखते हुए मक्का की तरप अपना रुख किया रास्ते में कुछ अफगान सिपाहियों ने बैरम खांक को मार डाला 1561 में बैरम खांक की हत्या के बाद सलीमा वेगम और अब्दुर्रहीम को बादसा अकबर ने अपने पास पुला लिया और सलीमा वेगम से विवा कर उसे मुगल महरानी का ओदा दिया और सलीमा वेगम और अब्दुर्रहीम का दायुत अपने सा ले लिया जब अकबर की सलीमा वेगम से साधी हुई थी उस वक्त सलीमा वेगम अकबर से 10 वर्ष की बड़ी थी दोस्तों उमीद करता हूँ आजानकारी आपको पसंद आई होगी इसी तरह की एतिहासी वीडियो पाने के लिए हमारे इस चैनल को सस्क्राइब कर दीजेगा और वीडियो को एक्सेल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में